नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 10 September 2020 और स्वागत है आपका Prelim Booster News Discussion में। First important article Real Mango software के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 10 September 2020 और स्वागत है आपका Prelim Booster News Discussion में। First important article Real Mango software के बारे में है। क्या आपने कभी तत्काल के थ्रू कोई रेलवे टिकट बुकिंग करने की कोशिश की है? अगर की है तो आपने ये रियलाइज होगा कि टिकट बुक करने में बहुत सारी परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन देखो, कुछ लोगों ने एक इलीगल सॉफ्टवेयर डेवलप कर लिया और उस इलीगल सॉफ्टवेयर का नाम है रियल मैंगो सॉफ्टवेयर। जब आप टिकट बुक करते हो तो आपको इस प्रकार का एक कोड भरना पड़ता है जिसे कैप्चा कहा जाता है। इस कोड भरने में काफ़ी समय लग जाता है। फिर आप पेमेंट करते हो तो ओटीपी आता है, ओटीपी में समय लग जाता है, पैसेंजर की डिटेल्स फिल करने में समय लग जाता है। लेकिन ये जो सॉफ्टवेयर है ना, illegal software, Real Mango software, ये कैप्चा कोड नहीं भरने देता, मतलब इस पूरी प्रोसेस को बाईपास कर देता है। ओटीपी आता है वो भी पूरा सिंक्रोनाइज हो जाता है, जल्दी से ओटीपी आ जाता है और अपने आप फिल हो जाता है। इसके अलावा पैसेंजर की जो डिटेल्स हैं वो पहले से फिल होती हैं और ऑटोमेटिकली एक क्लिक करते ही सारी डिटेल्स फिल हो जाती हैं। मतलब विद इन सेकेंड्स टिकट्स बुक हो जाती हैं इस सॉफ्टवेयर की सहायता से। खास करके टिकट बुकिंग वाले जो लोग हैं वो काफ़ी तगड़ा मुनाफा कमा रहे थे इस सॉफ्टवेयर की सहायता से, लेकिन आमजनों को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। अब रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स जो है इंडियन रेलवे स्कीम, उन्होंने इस इलीगल सॉफ्टवेयर के ऑपरेशन को डिसरप्ट कर दिया है। इंफॉर्मेशन सप्लाई की गई है आरपीएफ के द्वारा centre for railway information system को। ये अब centre for railway information system security lapses को एड्रेस करेगा ताकि आगे से इस प्रकार का कोई इलीगल सॉफ्टवेयर पूरी प्रोसेस का फायदा ना उठा सके। हम बात करें centre for railway information system की, ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के द्वारा सेटअप की गई थी एज ए सोसाइटी जुलाई 1986 में। आप इसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी विंग कह सकते हो इंडियन रेलवेज की। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। फंक्शन क्या है ये देखो, इंडियन रेलवेज के IT संबंधित फंक्शंस परफॉर्म करती हैं, जैसे कि passenger ticketing, freight operations, train dispatching and control, crew management और सबसे लास्ट में ई प्रोक्योरमेंट। चलते हैं आगे।
नेक्स्ट आर्टिकल ब्लू पैंसी के बारे में है। ये क्या है? ये देखो एक तितली है जिसे हाल ही में कई सारे इन्वायरमेंटलिस्ट के द्वारा स्पोर्ट किया गया, मतलब देखा गया। तितलियों की एक फैमिली है जिसका नाम है निम्फेलिडे। इस फैमिली से संबंध रखती है ब्लू पैंसी तितली। इस फैमिली में देखो ऑलमोस्ट दुनिया भर में 6000 तितलियां आती हैं। साइंटिफिक नेम क्या है? जुनोनिया ओरिथिया। साइंटिफिक नेम वैसे यूपीएससी नहीं पूछती है। जैसे देखो आपने रंग बिरंगे बाग देखे होंगे, डेकोरेटिव गार्डन, वहां पे अलग अलग तरह के फूल होते हैं, तो उसी प्रकार से इस तितली के रंग होते हैं। ब्राइट ब्लू बटरफ्लाइज, ये जो तितली की स्पीसीज हैं दुनिया के कई पार्ट्स में मिलती हैं, South East Asian countries, Australia और अफ्रीका। इसी तितली के ग्रुप की एक स्पीसीज है ये ब्लू पैंसी। समझ गए? ब्राइट ब्लू बटरफ्लाइज तितलियों का एक ग्रुप है जो काफ़ी सारे जगहों पर मिलता है वर्ल्ड में, जैसे South East Asian countries, Australia और अफ्रीका। इसी ग्रुप की एक स्पीसीज है ये ब्लू पैंसी। ओपन हैबिटेट को प्रेफर किया जाता है ब्लू पैंसी के द्वारा, जैसे grasslands, wastelands, woodlands, open forest area और फार्मलैंड्स। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में नॉट इवेल्युएटेड कैटेगरी में आती है ब्लू पैंसी। तो इंपॉर्टेंस का अंदाजा आप लगा सकते हो। आमतौर पे यूपीएससी ज़्यादा फोकस तो देखो क्रिटिकली इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड इन सब पे ज़्यादा करती हैं। Next article Patrika gate in Jaipur के बारे में है। ये सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए पत्रिका गेट कहाँ पे इस्टाब्लिश हुआ है, जयपुर में। और पत्रिका नाम कहाँ से निकल के आता है? राजस्थान पत्रिका एक न्यूज़पेपर है, आपने सुना होगा। तो राजस्थान पत्रिका ग्रुप ऑफ पब्लिकेशंस ने ये गेट इस्टाब्लिश किया है राजस्थान में। इस गेट में ट्रेडिशनल आर्किटेक्चर और ट्रेडिशनल आर्किटेक्चर के फीचर्स जैसे झरोखा, पोल्स, पेवेलियंस, छतरीज, इनकी झलक देखने को मिलती है। आप तस्वीर में देख सकते हो। देखो राजस्थान सिटी को इस्टाब्लिश किया गया था महाराज सवाई जयसिंह द्वितीय ने 1727 एडी में। उस समय जयपुर सिटी के चारों ओर एक दीवार बनाई गई थी और आठ गेट्स हुआ करते थे। तो उसी लीक पर चलते हुए ये गेट इस्टाब्लिश किया गया है, बनवाया गया है पत्रिका, राजस्थान पत्रिका ग्रुप ऑफ पब्लिकेशंस के द्वारा। जयपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी का एक मिशन है, मिशन अनुपम। इस मिशन अनुपम के तहत इस आइकॉनिक गेट को एज ए मोन्यूमेंट बिल्ड किया गया है।
वैसे देखो राजस्थान की हम बात करें, राजस्थान अब, सॉरी राजस्थान की नहीं, जयपुर की, जयपुर की हम बात करें, जयपुर अब एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। 2019 में जयपुर हमारे देश की सेकंड सिटी बनी अहमदाबाद के बाद, जिसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का रिकॉग्निशन मिला। इंडिया में टोटल देखो 38 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, जिसमें से 30 तो कल्चरल प्रॉपर्टीज़ हैं, 7 नेचुरल प्रॉपर्टीज़ हैं और एक मिक्स्ड साइट है। ये फैक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन यूपीएससी इस बार के प्री में भी पूछ सकती है। टोटल जो इंडिया में 38 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं उनमें से 30 कल्चरल हैं, 7 नेचुरल हैं और एक मिक्स्ड है। मिक्स्ड कौन सी? कंचनजंगा। इसके बाद नेक्स्ट हमारा article back to village programme के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? जम्मू एंड कश्मीर की सरकार ने बैक टू विलेज प्रोग्राम का तीसरा फेज अनाउंस किया है। क्या ये प्रोग्राम? इस प्रोग्राम में देखो सरकार डेवलपमेंट की दिशा में जो प्रयास लगाती है उन प्रयासों में कम्युनिटी को भी इन्वॉल्व किया जाता है। समझ गए? मतलब हर एक गेस्टेड ऑफिसर जो है उसको देखो एक ग्राम पंचायत असाइन कर दी जाती है। वो गेस्टेड ऑफिसर पंचायत रिप्रेजेंटेटिव से मिलता है, फीडबैक लेता है कि आपके कंसर्न्स क्या हैं, क्या-क्या समस्याएँ आप फेस कर रहे हो, कैसे और बेहतर डेवलपमेंट आपके एरिया में लाई जा सकती है, डेवलपमेंट संबंधित नीड्स क्या हैं, आपके एरिया का इकोनॉमिक पोटेंशियल क्या है। ये सारी इंफॉर्मेशन हर एक गेस्टेड ऑफिसर जिसको ग्राम पंचायत असाइन की गई है इकट्ठा की जाती है। अब देखो गवर्नमेंट को ये सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी तो गवर्नमेंट आपको पता है ज़्यादा बेहतर ढंग से स्कीम्स बना सकेगी। जिस प्रकार से सर्विसेज डिलीवर की जाती हैं आम जनता को, उस सर्विस डिलीवरी में इंप्रूवमेंट लाई जा सकती है कि आखिरकार कमियाँ क्या क्या हैं, जनता को सरकार की स्कीम्स का लाभ क्यों नहीं मिल पा रहा है। ये सारा जो फीडबैक है सरकार को मिलेगा और सरकार उसी हिसाब से एक्ट करेगी। मतलब जनता को इन्वॉल्व करने की कोशिश की जाती है इस प्रोग्राम में, पंचायत रिप्रेजेंटेटिव्स का फीडबैक लिया जाता है। तीन फेस हैं इस प्रोग्राम के। फेस वन, सबसे पहले तो लोगों की जो समस्याएँ या फिर डिमांड्स हैं उनको समझना। फेज टू में पंचायत को पावर देने पे फोकस करना, ये समझने की कोशिश करना कि पंचायत कैसे काम कर रही हैं, पंचायत की क्या समस्याएँ हैं, पंचायत की क्या डिमांड्स हैं। और फेज थ्री में जो समस्याएँ हैं पंचायत की या फिर लोगों की, जो फेज वन और फेज टू में आइडेंटिफाई की गई, उनको एड्रेस करने पे फोकस करना। और अभी इस प्रोग्राम का कौन सा फेज अनाउंस किया गया है? तीसरा फेज। मतलब समस्याएँ लोगों की और पंचायत की आइडेंटिफाई हो चुकी हैं, अब तीसरे फेज में उनको एड्रेस करने की कोशिश की जाएगी।
इसके बाद नेक्स्ट हमारा आर्टिकल इंटरनेशनल लिटरेसी डे के बारे में है। हर साल देखो 8 September का जो दिन है वो इंटरनेशनल लिटरेसी डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। कब से? 1966 से ही। 1966 में यूनेस्को जनरल कॉन्फ्रेंस का फोर्टीन सेशन था, उस समय ये अनाउंस किया गया था, मतलब अडोप्ट किया गया था एज ए रेजोल्यूशन के तौर पे कि हर साल 8 September का दिन इंटरनेशनल लिटरेसी के डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा। मकसद ये होता है इस डे को ऑब्जर्व करने का, लोगों में जागरूकता फैलाई जाए कि लिटरेसी की अहमियत कितनी ज़्यादा है as a human right, as a human dignity को प्रोटेक्ट करने के लिए। इस बार की थीम है literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond. अब देखो दो और चीज़ें हैं जिन पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक तो ग्लोबल एजुकेशन मॉनिटरिंग रिपोर्ट 2020, ये रिपोर्ट यूनेस्को के द्वारा रिलीज की गई है। इस रिपोर्ट में विभिन्न देशों की प्रोग्रेस को मॉनिटर किया गया है। देखो जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 4 है वो ये बोलता है कि 2030 आते आते वर्ल्ड में हर एक बच्चे को क्वालिटी एजुकेशन मिलनी चाहिए। ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 4। तो इस गोल को अचीव करने की दिशा में विभिन्न देश कैसे आगे बढ़ रहे हैं, उनकी प्रोग्रेस को मॉनिटर करती है ये रिपोर्ट। इसके अलावा इंचियोन डिक्लेरेशन भी एक है, इस पर भी यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकती है। ये डिक्लेरेशन किससे संबंधित है? ये देखो एजुकेशन से संबंधित डिक्लेरेशन है, इसको अडोप्ट किया गया था वर्ल्ड एजुकेशन फोरम का आयोजन जब हुआ था साउथ कोरिया के शहर इंचियोन में 2015 में, तब इस एजुकेशन संबंधित डिक्लेरेशन को अडोप्ट किया गया था। ये भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 4 की इंप्लीमेंटेशन से संबंधित है। इस डिक्लेरेशन में फ्रेमवर्क तय किया गया था कैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 4 को अचीव किया जाएगा। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? Cabinet committee on economic affair ने अप्रूवल दे दिया है कि पावर ग्रिड जो कि एक पीएसयू है, इस पीएसयू के एसेट्स का मोनेटाइजेशन होना चाहिए। इसके लिए अप्रूवल दे दिया गया है cabinet committee on economic affairs के द्वारा। और मोनेटाइजेशन कैसे होगा इस पीएसयू के एसेट्स का? इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट मॉडल की सहायता से। देखो म्यूचुअल फंड के बारे में आपने सुना होगा। म्यूचुअल फंड का कंसेप्ट कैसे होता है? मान लीजिए 5 दोस्त हैं, A B C D E, इन पांचों को शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना है, बट इनको नॉलेज नहीं है कि कौन से शेयर्स में इन्वेस्ट करना चाहिए, कौन से शेयर में नहीं करना चाहिए। एक छठा पर्सन है, छठा पर्सन कहता है कि भैया मुझे नॉलेज है, अगर आप सभी मुझे पैसे दोगे तो मैं आपके पैसे शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर दूंगा, लेकिन बदले में कुछ कमीशन लूंगा। ये कंसेप्ट है म्यूचुअल फंड का। उसी प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट का कंसेप्ट है। ये पांच दोस्त हैं, इनको रियल एस्टेट में मान लीजिए इन्वेस्ट करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करना है, लेकिन इनको नॉलेज नहीं है कि कहाँ पे इन्वेस्ट करें, कैसे इन्वेस्ट करें इंफ्रास्ट्रक्चर में। एक छठा पर्सन है जो बोलता है आप मुझे पैसा दे दीजिए, मैं आपके पैसे को इन्वेस्ट कर दूंगा इंफ्रास्ट्रक्चर में। तो यही मॉडल है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट का। इस इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट को रेगुलेट किया जाता है SEBI infrastructure investment trust regulation 2014 के अकॉर्डिंग। इसके बाद बात करें हम पावर ग्रिड की, ये देखो पब्लिक लिमिटेड कंपनी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत आती है। इस कंपनी ने यानी पीएसयू ने अपना ऑपरेशन स्टार्ट किया था उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में और आज ये महारत्ना, इस पीएसयू को महारत्ना कंपनी का स्टेटस हासिल है। पावर ट्रांसमिशन के बिजनेस में काम करती है ये पीएसयू पावर ग्रिड। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? डब्ल्यू एच ओ ने नई गाइडलाइंस इशू की है कैसे कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का इस्तेमाल हो सकता है नोवल कोरोना वायरस इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट के लिए। पहले बात करते हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स की। देखो, हमारी बॉडी में एड्रेनल ग्लैंड्स के द्वारा जो नेचुरल हार्मोन्स रिलीज किए जाते हैं जिसका नाम है कोर्टिसोल, उसी की नकल की जाती है आर्टिफिशियली मेड इन कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के द्वारा। फिर से बोलता हूं, एड्रेनल ग्लैंड्स के द्वारा नेचुरली प्रोड्यूस्ड हार्मोन रिलीज किया जाता है कोर्टिसोल। इसी नेचुरली प्रोड्यूस्ड कोर्टिसोल हार्मोन की नकल की जाती है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के द्वारा। इनका इस्तेमाल होता है रियोमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर्स के इलाज के लिए। देखो, रियोमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर्स कौन से होते हैं? जॉइंट्स में पेन होना, मसल्स में पेन होना, ये होते हैं रियोमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर्स। नीचे लिखे भी हुए हैं। मसल्स में जलन या फिर ब्लड वेसल्स में जलन, आर्थराइटिस, इनके इलाज के लिए इस्तेमाल होता है इस ड्रग का कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। अब बात करें डब्ल्यू एच ओ की नई गाइडलाइंस क्या है। डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंड किया है वो पेशेंट्स जो काफ़ी ज़्यादा बीमार हैं कोविड नाइन्टीन से, उनके इलाज के लिए सिस्टमिक कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। डब्ल्यू एच ओ ने यह भी हाईलाइट किया, ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स जो हैं low cost, easy to administer और रेडिली अवेलेबल हैं, आसानी से अवेलेबल हैं, सस्ते हैं, आसानी से पेशेंट को दिए जा सकते हैं। तो कोविड नाइन्टीन के पेशेंट जो ज़्यादा बीमार हैं उनको कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स दिए जा सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन।
अब लास्ट में रिवाइज कर लेते हैं हमने क्या क्या डिस्कस किया। पांच स्टेटमेंट्स हैं, आप मन में सोच लीजिए आपके हिसाब से कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी गलत है। सबसे पहले रियल मैंगो सॉफ्टवेयर, ये स्टेटमेंट देखो गलत है। इजराइल के डेवलप किया गया, इजराइल के द्वारा डेवलप किया गया कोई स्पाईवेयर नहीं है, ये इलीगल सॉफ्टवेयर है जिसका इस्तेमाल किया जाता है जल्दी से टिकट बुक करने के लिए। ब्लू पेंसी क्या ये सिर्फ इंडिया में मिलती है? नहीं। पत्रिका गेट क्या ये लखनऊ में है? नहीं। जयपुर में है, राजस्थान में। जे लिख दिया मैंने, यहाँ पे आएगा false. Back to village programme, इस प्रोग्राम का मकसद है जम्मू एंड कश्मीर में पंचायत्स को एनर्जाइज करना और रूरल एरियाज में डेवलपमेंट को इंश्योर करना कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के थ्रू। सही। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, इनका इस्तेमाल होता है कम्युनिकेबल डिजीज को ट्रीट करने के लिए। ये स्टेटमेंट देखो थोड़ा सा ठीक से फ्रेम नहीं की गई है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का वैसे इस्तेमाल होता है जैसा हमने अभी अभी डिस्कस किया, जो रूमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं उनकी ट्रीटमेंट के लिए, जैसे मसल्स में या फिर जॉइंट्स में पेन होना। बट अब डब्ल्यू एच ओ ने यह रिकमेंड किया है कोविड नाइन्टीन के जो इल पेशेंट्स हैं उनको सिस्टमिक कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स दिए जा सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.